Namaskar dosto, आज मैं आपको एक Homeopathic Medicine Cydonia vulgaris के बारे में बताऊंगा और कुछ जानकारी दूंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Cydonia vulgaris plant kingdom की मेडिसिन है और इसे हम क्विंस के नाम से भी जानते हैं। Cydonia vulgaris mostly European countries में पाई जाती है और उन कंट्रीज़ में जहां पर टेम्परेचर थोड़ा सा कम रहता है। Cydonia vulgaris की फैमिली रोजिया है और रोजिया फैमिली में एप्पल भी आता है और Cydonia vulgaris एक फल देने वाला प्लांट है। जैसे कि एप्पल आपने खाया होगा, सेब आपने खाया होगा, वैसा ही सेम टेस्ट होता है लगभग लगभग Cydonia vulgaris का। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे कि Cydonia vulgaris as a homeopathic medicine हमारे शरीर में असर कहाँ करती है। फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसके लक्षण मतलब sign and symptoms. फिर उसके बाद बताऊंगा दोस्तों कि आप ये किन किन बीमारियों में ये ले सकते हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स में ये ले सकते हैं और क्या इसके doses हैं, कैसे आप लें। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि ये हमारे शरीर में असर कहाँ करती है। दोस्तों, Cydonia vulgaris male genitals में असर करती है और स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करती है, फंक्शन को इम्प्रूव करती है। Cydonia vulgaris gastrointestinal tract पे असर करती है, पेट में असर करती है और पेट में जाके डाइजेशन को ठीक करती है। अगर आपको डायरिया होता है, लूज मोशंस होते हैं, पतली दस्त जाती है, तो उसको ठीक करने में तो बहुत ही मददगार मेडिसिन। दोस्तों, ये था इसका एक्शन। अब चलते हैं sign and symptoms की तरफ कि क्या लक्षण होते हैं Cydonia vulgaris के। दोस्तों, सबसे पहला लक्षण है पेट से संबंधित। अगर आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है, आपका पेट अच्छे से साफ नहीं होता या डायरिया है, लूज मोशन है, दस्त होती है या आपको कब्जियत है, कॉन्स्टिपेशन है, तो आप Cydonia vulgaris ले सकते हैं। दोस्तों, बच्चों को अगर दस्त होती है तो Cydonia vulgaris बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। Cydonia vulgaris बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है मेल जेनाइटल्स को स्ट्रेंथन करने के लिए। दोस्तों, अगर उसका फंक्शन थोड़ा सा डिस्टर्ब है male genital का, तो उस फंक्शन को भी ठीक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, अगर आपको प्रोस्टेट है और आपके प्रोस्टेट में इन्फेक्शन है और प्रोस्टेट ज़्यादा बढ़ गया है, बीपीएच की प्रॉब्लम है, बेनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी है, तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है Cydonia vulgaris. दोस्तों, प्रोस्टेट में बहुत ही अच्छा असर करती है Cydonia vulgaris. अगर प्रोस्टेट में इन्फेक्शन है आपको तो वो पूरी तरीके से ठीक कर देती है। दोस्तों दोस्तों ये थे Cydonia vulgaris के लक्षण। अब चलते हैं कि आपको किन किन प्रॉब्लम्स में Cydonia vulgaris लेनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है, आपका डाइजेशन सही नहीं होता, आपको गैस की प्रॉब्लम है, तो आपको Cydonia vulgaris लेना चाहिए। और इस कंडीशन में Cydonia vulgaris 30 C H potency में, मैं यहाँ पर पिक्चर लगा देता हूँ तो आप अच्छे से देख लीजिएगा, Cydonia vulgaris thirty C H में लेना चाहिए। दो बूंद सुबह, दो बूंद शाम को और दो बूंद रात को। आपको Cydonia vulgaris लेना है, दो बूंद सुबह सुबह जीभ में डालना है, ऐसा ही दो बूंद दोपहर में करना है, ऐसा ही दो बूंद रात में लेना है। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों एक बुक में मैंने पढ़ा है कि आईबीएस के केस में, इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम के केस में भी Cydonia vulgaris बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम हो, आपको लूज़ मोशन भी होते हैं, कभी-कभी कब्जियत भी होती है, कभी कॉन्स्टिपेशन भी होता है, कभी लूज़ मोशंस भी होते हैं, तो ये प्रॉब्लम है आपको, तो आपको Cydonia vulgaris thirty C H potency में लेना चाहिए। दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर में और दो बूंद रात को। दोस्तों Cydonia vulgaris male genital को स्ट्रेंथन करने में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। आपको male genital से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो तो आप Cydonia vulgaris ले सकते हैं। इस कंडीशन में आपको Cydonia vulgaris thirty C H में लेना है। मैं यहाँ पर पिक्चर लगा देता हूँ तो आप अच्छे से देख लीजिएगा। Cydonia vulgaris thirty C H में लेना है, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर में और दो बूंद रात को लेना है। और Cydonia vulgaris mother tincture भी लेना है साथ ही साथ थर्टी सी एच के, और उसको आधे कप पानी में, आधा कप पानी ले लीजिए दोस्तों, और उसके बाद Cydonia vulgaris mother tincture को आप 20 बूंद उस पानी में डाल के पी लीजिए। सुबह पीना है, फिर उसके बाद दोपहर में पीना है एक बार 20 बूंद डाल के आधे कप पानी में, उसके बाद एक बार रात में पीना है। बस ये तीन बार Cydonia vulgaris mother tincture को आपको पीना है। और साथ ही साथ आपको Cydonia vulgaris thirty C H potency में दो बूंद सुबह, दो बूंद शाम को और दो बूंद रात को लेना है। इसको लगभग लगभग आपको तीन से छः महीने तक लेना है लगातार। एक से दो महीने में आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, लेकिन आप लगातार ये मेडिसिन लेंगे तो और अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप कम से कम इसको तीन से छः महीने तक लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा आपके लिए दोस्तों। दोस्तों कैसी लगी आपको Cydonia vulgaris मेडिसिन? आशा करता हूँ कि आपको अच्छी लगी हो। दोस्तों आप लोगों ने काफ़ी मुझे बोला था कि इस मेडिसिन के बारे में एक वीडियो बनाइए, तो अब ये वीडियो बन गया है, आप देख लीजिए और मेडिसिन ले लीजिए दोस्तों। दोस्तों ये मेडिसिन आपको होम्योपैथिक शॉप में मिल जाएगी। आपके आसपास जो भी होम्योपैथिक शॉप है वहाँ पर जाके आप Cydonia vulgaris mother tincture और थर्टी सी एच ले सकते हैं। दोस्तों अगर नहीं मिलती है तो नीचे मैं लिंक भी दे देता हूँ, तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया है तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको किसी तरह की बीमारी है तो उसके बारे में आपको जानना होगा तो मेरे चैनल में जाके उस बीमारी के बारे में जान सकते हैं और उसकी Homeopathic Medicine के बारे में भी जान सकते हैं। दोस्तों दोस्तों नीचे एक शेयर का बटन दिया गया है तो उसको दबा दीजिएगा। अपने फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों नीचे एक कमेंट सेक्शन है तो मैसेज करना मत भूलिएगा। इससे रिलेटेड आपको अगर मैसेज करना है, Cydonia vulgaris से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो नीचे मैसेज कर दीजिएगा। दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए इस वीडियो को। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much, bye.